असकार मीत्रों मैं विनेकुमार आपका विनस्माय करेट में स्वाधिय करता हूं आज जिसका जो हमारा टॉपिक है वो बायो डावर्सिटी का पार्ट टू है ठीक है हमने पार्ट बन पहले से ही बना चुके हैं यहीं आपने वह वीडियो देखा नहीं होगा तो उस वीडिय क्या क्या लाब हो सकते हैं ठीक है तो आज हम लोग जेविक्ता के बिलुप्ति के कारण को जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर में यह जो है बायो डावर्सिटी जो है यह बिलुप्ति क्यों हो रहा है ठीक है क्या क्या कारण हो सकते हैं जिसके कारण यह बिलुप्ति के पर हैं कोई संकत अच्छांगार पर हैं ना प्रशाथ यां निए आखिर में इसके बियुद्ध की कारण क्या है ठीखे इसमें बहुँत सारे क्लासिकेसन किया है जंगलों का बिनास किया जा रहा है कि जंगलों का बिनास किया जा रहा है जिसके करण जंगलों में रहने वाले जीजन्तु पेड़ पवधे इन सब जो खत्राएं पड़ जा रहा है और जीजन्तु जो होते हैं एक्चोन जो जंगल में रहते हैं वार में हमारे इलाकय में रहते हैं ठीक है इसके अपने वे अपने स्थान को छोड़कर हमारे स्थान में आ जाते हैं और हमको परिशान करते हैं तो यहां पर आपको बिलूपत होने के कारण देखने के मिलेगी विदेसी जातियों का प्रवेसित मान लेते हैं कि कोई एक अन्य प्रकार की पेड़ पाउदे हैं यहीं इस एरिया में आते हैं जिस एरिया में बहुत ही प्रचूर मात्रा में आपको बायोडर्सिटी रहेगा ठीक है जैसे कि एक तलाब में क्या तो बहुंच सारी कमल के फुल खीले हुए हैं परन्तु एक बि इतने प्रकार की जो पेड़ पाउदेच होते हैं जो जीव जन्तु होते हैं उनको अलग से वाटर जो में ऑक्सिजन घुला रहता है उसको पूर्ण रूस से नहीं मिल पाता है ठीक है तो यहां पर आपको कमी देखने को मिलेगी ठीक है जूम खेती या मिल फाव फ cavet ah जानते हैं जूम खेते से आप जोंज गें होगे कि एक इस्तान को छोड़कर दूसरे इस्ताम करेएक खेति करना हरव हरा जो इस्थान हता इसको उस सफाई करना उसको जला देना उसको मौना देना इस तरह से वहां जो आपन निवास करती रहती है वह भी चरन के इस सिती में आ जाती है तो इस प्रकार की खेती को जूम खेती या फिर करते हैं ठीक है अध्यान प्रयोग की बात करें तो बहुत सारे साइंटिस्स कहा होते हैं अध्यान के दाउरान पेड़ पौधे जीव जन्तों पर एक्सपरिमेंट करते हैं जैसे की आपको अभी भी ज्यात होगा कि कोरुणा वायरस टेक्स्टिंग करने के लिए जो भी ट्र सब्सक्राइल के जारे कोरुणा वेक्सिंग दोनने के लिए तो यह भी प्रकार का दो बायोडावसिटी में कमी होने का एक महत्रपूर्ण कारण हो सकता है ठीक है ओकी देखिए आप जिस तरह से यह जो हमारा रसायन के जिससे हम लोग प्रयोग करते हैं ठीक है तो उस रस सब्सक्राइब करते हैं तो इन सब पहलों को आप महां पर डिसकस कर सकते हैं ठीक है कि 1980 में बॉटेनिकल सर्वे अप इंडिया ने वन अनुसंधान सरस्थान था यहां पर कोशन पुछा जा सकता है कि वन अनुसंधान सरस्थान किस जगह इस्थीत है तो आपका देहरादून में होगा ठीक है तो यहां पर 288 में क्या किया गया था कि बॉटेनिकल सर्वे अप इंडिया ने वन अनुसंधान सरस्थान के साथ मिलकर एक का निकार अचाल प्रकार का पुष्टर यहां पर जारी किया गया था किस का जो पहला जो उसमें बोला गया थे कि 187 में आपका 255 संकत उत्पन जातीया wanna पर एसी जहाटिया साथ जो भविस स्मय की होना है यहां एक reviewed स्में Kai की संभावावना रखते हैं उससे हम लो इसंगत उत्पन जाती घड़े नसार आब पर 192 जातियां और जोड़ी गई इसमें मतलब यहां पर आपको प्रजाती के संख्रा में प्रिद्धी देखने को मिलेगी अर्था और अधिक मातर में लुप्त हो गए ठीके अधार जो एडिशन हुआ उसमें भी आपको 192 जातियां और फिर से जोड़ी गई है ना हम लोग इसके जरिये आसानी से बोच सकते हैं कि किस तरह से जो जीव जन तो है इंसको पेड़ पौद्धें थिकर उनकी जो संख्या है विलूप्त होने की वह लगतार क्या हो रही है और हमेंशा बढ़ी रही है ना कि घट रही है तो इस पार हम अंधाजा लगा सकते हैं कि क किससे तरह से यहाँ पर विलोपन हो रहा है इसी कड़ी में एक और यहाँ पर यहाँ रहा पर जारी किया था रेड डाटा बुक उसको भी ध्यान दीजेगा क्योंकि यह भी कोस्टन आपके फिजा में पूछा जाचका है कि रेड़ डाटा बुक क्या है ठीक है तो प्रक्रति एवां प्राकृति संपदाओं की सरक्षण के लिए अंतराष्टी संग आई यू सी एन जिसे हम लोग वीश्वा सरक्षण संग के नाम से भी जानते हैं ध्यान देजी किस नाम से वीश्वा सरक्षण संग के नाम जानते हैं आई यू सी एन का पूरा नाम देखाए तो इंट स्काइज सेंटर जिसका नावे 200 स्रचन मौनिटर केंद्र है ठीक है उसने क्या क्या था कि एक सुची तयार किया था इगी उससे ही रेट डाटा बुक नाम संकत उर्पन होने वाले पादप और जीव जन्तु के सुची को दर्स आता है कौन हमारा रेट डाटा बुक ओके ध्यान दीजे जिसको इसी तरह से एक और बुक है जिसका नाम है ग्रीन बुक जो हमारे जारी की तरह के जारी की birth कि गये था बी मतलब sustainable सेवेइडा जारी किया गया था इसमें क्या किया गयर तक इसमें दुरलब प्रकार के पाओधों का ध्यक्त देखने को मिलेगा ठीक है जिस दरह से आपको रेट डाटा बुक में दोनों को को मिलेगा परन्त Green Book में आपको सिर्फ पौधी ही देखने को मिलेंगी उसकी पौधे की जानकरी आपको देखने को मिलेगी जो की एक दुल्लब प्रकार की होगी ठीक है तो यहां पर आपको सव पौधे का वर्णन किया गया जाब BSI द्वार यहां पर जारी किया था तो घ्रीन बूख हो गया और यह हमारा ट्रेटेंड प्लांस आप इंडिया इन तीनों की मदद से हमने सुची जारी किया जिससे पताचला कि कौन-कौन से जियुजनतू है कौन-कौन से पादप है जो कि सब्सक्राइब पन्ना इसीती में है ठीक है तो यह सा हमारा बूख हो देखा कि किस साथ हो रहे हैं लकातर भीन चाती के लिए उसका प्रत्यक प्रत्यचाति के लिए सब्सक्राइब करना चाहिए उसको सरक्षन भी प्रड़ान करना चाहिए तभी यह बात बन पाएगी तो इसी कड़ी में आयूसी एन ने क्या किया था उन्नीस सो चौरासी और अठासी में तुलब जातियों कि सरक्षन करने के लिए एक कानूनी स्थरप जाती में ऐसा जाती आएंगे जो लंबे समय से ना तो अपने इस्थानी आवास में अर्था वह जहां वह रहते थे अब वहां पर उनकी मौजदी देखने को नहीं मिल पाएगी अर्था वह पूर्ण से बिलुप्त हो चुके हैं तो इस तरह से हम जो भी हैं पादर की जीयुचन की तो इन्हें हम लोग ब्लुप्त जाती के नाम से सुचित करेंगे जैसे जांपल के लिए सकते हैं डाइनोसर हो गया साइके हर गया है आई तो यह सब हमारे ब्लुप्त जाती हैं जो की पूरन से ब्लूप्त हो गये हैं हमको बस इन JAKE की यूग में बिलूप्त हुआ था ठीक है यह कोस्टन भी आपका किसी किसी जामें पूछा जाता है तो इसको भी ध्यान देने की जवरा है क्रिटेशियर्स अगला जो हाँ पर क्लासिप्र केसें किया है हमारे बिलूप्त प्राय या पिस संकटा पन्न जाती है ठीक है मतला ऐसे जाती है जो निकड़ भविस्थ में अठ्था वह समय तुर्म बिलूप्त हो जाने के संभावना है पॉस्लिबिलेटी बनी हुई है विप्त हो जाएगी तरह से हम जाते हैं को बिलूप्त प्राय या संकटा पन्न जैते हैं कहेंगे प्ल्स के लिए समय विलूप्त होने के प्रकार का कगार पर है ठीक है इसको आप करे नवरे पढ़े होंगे चिटी खुर के बारे में ठीक है जिसे हम लोग छिन भालू के नाम से भी जानते हैं अगला जो हमारा क्लाश्री पिरसन का नाम है सुभेद या अनुरच्छी या फिर वल नियरबल ऐसे जातियां जिसके निकट भूष में संकटापन होने की संभावना हो अर्था ऐसे जातियां जो जिस चेत्र में रह रही है तो उसी चेत्र में उनकी संख्या में निरंतर गिर जावाद देखने को मिल रही है तो इस प्रकार की जातियां को हम लोग सुभेद या पि अनुरच्छी जाते के नाम से जानेंगे ठीक है जैसे कि आपका चील हो गया सियार लोमड़ी गिद्ध हो गया वलच्यार हो गया ठीक है तो इस तरह के हम लोग जो प्रजाती पाए सुभेद या पि अनुरच्छित कहेंगे ठीक है ओके अगला जो हमारा दुलब जातियां यह तो नाम से है कि ऐसे जातियां जो एक सीमीज भोगले चितर पाए जाते हैं अर्थात किसी पार्टेकुलर एक जियोग्राफिकर रिजन में पाए जाते हैं किसी बहुत ब्रीहत बोगली चितर में नहीं पाए जाते और एक इस प्रकार देखने को नहीं मिल पार ही बल्कि वह क्या हो रही है आपकर घिरावार देखने को मिल पार है ठीक है तो इस प्रकार से हम बोचते हैं यह दुल्लब जातियां है और बांधो गड़ का जो सफेट सेर है यह भी क्या है यह प्रकार दुल्लब जातियां है क्योंकि यह सिर्फ पर्टिकुलर एक हमारा बांधो गड़ में ही पाय जा रहा है इसलिकरन हम जिसको दुल्लब जा या कह सकते हैं ओकी देखिए 500 नंबर का जो लाश्ट है इन सब इसे अर्था अप्रयाप्ति ग्याद जातियां मतलब ऐसी जातियां जिसको हम लोग रखे हैं परन्तु उनकी जो वर्तमान कंडिशन में संख्या क्या है उसको हमको जानकरीब राप्त नहीं उसका डेटा हमके नहीं है तो इस प्रकाप्री जाति काएंगे टिके अप्रयाप्ति मतलब इसकोटा हमको पता नहीं है हमको पता है कि वह जीवित है लेकिन उसको अप्रयाप्ता क्या जाति कि एस रेने में रखे हैं इतना आपको पता होना चाहिए ठीक है जिस तरह से आयूसीन ने क्लासिपिकेशन के है तो अब यहां पर मेंस एन लेंड आप एक कले सैंटिस्ट है तो 1990 में मेंस एन लेंड ने कहा था बिलुप्ति करन के प्रात्मिक्ता के अधार पर प्रॉबिलिटी अप एक्स्टेंशन इसके अधार पर इने तीन बराबर भागों में बाटा है ठीक है जबकि आयूसीन कहा था आयूसीन ने स्रच्छान करने के उद्देश से कानूनी स्तरपर लीगल स्टेटेस पर उन्हें पांस बराबर भागों में बाढ़ लगा था परन्तु यहां पर प्रॉबिलिटी अप एस्टिंशन अर्था बिलुप्ति होने के अधार पर इसके बाटा गया है किसने मैस एंड लेंड नेंग कब उन्नियसों नियान्वे में देख लेते हैं कौन कौन सती लेबल है ठीक है तो पहला जो लेबल है क्रिटिकली इंडेंजर इस पेसे अर्था क्रांतिक विलुप्त प्राइज जातियां अधियां मतलब ऐसी जातियां जो आने वाले पांस सालों के अंदर उसमें जो जाती की संख्या 50 परसें या पिपचाव परसें से अधिक विलूपन होने की संभावना है उसमें लोग क्रांतिक जातियां कहेंगे इसके अंतरगा सामिल कुरुँप्र बेरिस निलगिरी इस पर ऐसी जातियां जो आने वाले वडिस वर्शो में जिसकी परजातिए कि संख्या जो बिलुक्त होने की संभावना विदी बने रहती है तो हम इसे बिलुक्त प्राइज जातीयां कहेंगे उधारांख लेकिंगिना यहां पर लाल पंडा के नाम से जानते हैं ठीकिए तो आसानी से इसको याद कर सकते हैं ठीक है जिसे कि यहाँ पर याद कर सकते हैं ठीक है तीस्ता जो हाँ पर क्लासिपिकेशन के जातियां जो आने वाले सव वर्ष में 10 बिलोब्त होने के संभावना होती है उसे हम लोग अनुरक्षित शुभे जातिया कहें तो यह हुमारा हो गया जिसके अनुसार मेस और लेंड की अनुसार यह इतना क्लास्टिक्रिक्रिकाशन किया गया है ओके अब यहां परिछा ओर ध्यान दिजह नियुवने खत्रा वाली जाते हैं किसे ़िए जाते हैं जो क्रांतिक विलूप्त प्राय मतलब कि आने वाले सब वर्सों में कितना 10% इदी विलोपन होने समभाना होते हैं तो ऐसे जाते हैं जो क्रांतिक विलोपन प्राय और सुभेश जाती कि नहीं आती उसे हम क्या करते हैं इस परिवासा भी देख लेते हैं यह भी कुछ आपसे पुछा जा सकता है कि आखिरम इस्थानिक जातियां किसे कहीता हैं देखिए इस्थानिक जातियां से तापर है कि endemic species अरथा सभानिक जातियां वे होती है जो संपुन्द भीशों कि किसी बिसेद्ष्ः चेत्र में यह पाए जाता है अरथा सभी जगाnd suyo s kelog new क्या पायज आएंगे कोई वनस्वत्ति होगा कोई पादफ होगा तो यह किसी विश्चे च्छेतर में ही उगएंगे ना कि सभी च्छेतर में उगएंगे ठीके इसलिए अत्यांद क्या है है क्योंकि यह जातियां किसी करना से विलुप्त हो जाएगी तो संपूर्ण अरुप से क्या हो जाएगी विलुप्त हो जाएगी देखिए अपने ही एरिया में लुप्त हो जाएंगे इस प्रकार की जातियां को हमको सरचन करने की कंजर्वेशन करने की बहुत ही आवस्ता है ठीके यह भारत में लगभा आपको पांच हजार पादप इस्थानी जाती देखने को मिलेगी जिसमें से आपका जो पस्तिमी घाट है उसमें आपका दो त्याय उभेचरी जन्तु जातियां इस्थानी जातियां है ठीक है जांपल के लिए सकते हैं हमाला फाइकस पीपल करते हैं तो यह तो यह अंडियां जाती है तो यह जो भैयातुर जाति है तो यह जो बहती है तो यह जो रहां दिजे ईस तीनों प्रकार की जातियां सामीय होती है तीन प्रकार के जातियां सामीर हो तीजेत क्या होँगे पिक्षा होंगे होंगे ठीक है सुभेध भी होंगे फैसे इंकटा पने मिले पर जो हम प्रकार से हमने क्या पड़ा था कि मिल एंड लैंस के बारे जो किया गया था तीन भागों में तो तो तीनों को मिलाएं तीनों को तो हमारा अलग से प्रजाती जो बनेगी उसे ही हम लोग क्या नाम दिया गया है तो उसे नहीं प्राप्त कर पाते हैं तो जाहिसी बात है आने वाले समय में क्या हो जाएंगे बिलुपत हो सकते हैं अर्थात इन प्रजातियों को इन पादब जातियों को भिल्ँपत होने के लिए प्रजात है इस प्रकार बना हुआ है इस जो भयातिया जया इब- तो इस तरह से जाएते हैं हम लोग भयातुर जादिया कहते हैं ठीक है लोग 20 से इस्तरी अनुमान के नुसार आवित भी सरीश्री वेचर पच्छी इसनी वर एक जीओं में कितना परसेंट जो बिलुक्त प्राय है तो आपका 16 परसेंट जो क्रांती ग्रूप से क्या है बसा हम लोग देश चुके हैं ठीक है तो यहां पर इसकी संख्या 14 लेकर 37 परसेंट है ठीक है अगर हम लोग नजर डालते हैं कि कौन-कौन साव भारत में संकत ग्रश्ट पाउधे हैं ठीक है देखिए यहां पर क्या के नाम दिया गया है जैसे कि आपका नाम पर रात कुछ पोर्शन हो गया तो इन चेत्रों में आप गुग्गुल या भी कोमिफोरा वाइटी याई पाई जाता है ठीक है अब लोग सेंटेलम एल्बम की बात करें तो सेंटेलम जो एल्बम है चंदन कहते हैं और चंदन का जो एरिया कहां कहां पाई जाएगा आपका ज जो आपका जो पाया जहांपर पाया जाता है इस आप अप मेघालए के खासी पहाडी आपके देखने कहों मिलेगा जो है सरपेंटाइन समझ होगे हमने negalic के शर्प प्रफ्गा यह जिसका कहरी क्लिके जाता है इस चाहिता हाई बलड क्रेसर के लिए चीक क्याुत गैशीम और हिमाले के कुछ इत्रे ही आपको देखने को मिल पाएगी आप ठीक है यहाँ पर एक्ट्रोपा एक्यूमिनाटा यह आपको कहां कहां पाएजाएगा तो जहीं से बात ही आपका हिमांचा पर देश कुछ-कुछ भाग पंजाब खर्याना ठीक उत्राखन के भाग तो यह संकट ग्रस के प्रगा पेड़ पाओधे हैं जो इसको रच्छन करना बहुत ही जवरी है संकट ग्रस जल्दु की बात करें कर दार्फिंग जो मचली जो पाई जाती है यह भी संकत ग्रस था हाला कि भारत की यह क्या है राष्टी जली जीव है इसलिए डार्फिंग को बच रगिन्टिनिस्टा अरे तकलि pumpkin पर कि इसी को कि अपर सब्सक्राइब में पर ही जाना तर этот आपका जो शेतर गया जहाने के प्रजाती है कौन से बलॉपत होने वाले हैं ने सब के बारे में हमने के साथ हमने को बीजंत के प्रयास जानने के पर्जाद तब हमारा जो होगा कि कि इसका कुस तरह से हम लोग कर सकें त्वी जानना जरूँ है कि आकी में सरक्षण किसे कहते हैं तो क्या है वह प्रक्रिया है जिसके द्वराया जो जीव जनतु जो होते हैं उसको हम लोग लगा ता जीवित बना रखेंगे उसका अलग से करेंगे उसका विकास करेंगे उनकी प्रोषा से इस तरह करेंगे तो इस तरह की किरिया को हम लोग सरक्षं कहते हैं उनका घुखता सरक्षं किस तरह से यहां पर इसली है पूछा गया है कि इनके इसके अंतर के क्या सामिल नहीं होते हैं तो यहां पर इसमें जो होंगे उनके ही प्राक्रितिक इस्थाल परिवेस में रचन किया जाएगा अर्था उन्हें कि इस प्रकायब के हम सरचन को 100 रिस्थान अपने ही स्थान करना ही 100 साbn सरचन कहलता है आइगा पवित रीस्थाल आएगा राश्प्ति गूद्याने अभृरन आएगा आपको बायो इसके रिजर्व आएगा इह चारों चीज़ आपके इसके अंदर आएंगे तो 100 इस्थान स्थांस्ट्ण के अंदर आएंगे ठीक है निये जियों को उनके प्राक्रिति परिविय से हटाएंगे उसको और उनको कृति मुरू से आर्टिफिसिल तौर पर उनको विक्सित करेंगे और एक नए इस्थान पर रखेंगे तो ऐसे जो स्थान की प्रोसेस से उसे हम लोग एक सीटू स्थान के नाम से जानेंगे जैसे कि आपका कौन-कौन सा हो गया पवीत्र पाउ सब्सक्राइब करेंगे कि आखिर में यह सब क्या क्या होते हैं कि कम से कम इसका परिवासा जाने का प्रयास करेंगे कि कि किसे क्या कहेंगे होसे हैं इस तरह से आप से रैज हो सकता है इस सब के बारे में जानेंगे इसका सांसा कोश कोश फैर से भीवी जानेंगे जो कि आके अश्यव के सांसा